हेलो गाइज मैं पायल वेल्काम टू डी एंडी न्यूज हर एक दिन की नए खबरे पाने के लिए इस चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए दोस्तो कपूर खांदान की बेटी कपूर खान को राहुल नाम से कुछ जादा ही लगाँ है लगता तो ऐसा ही क्योंकि करीना ने हाल ही में अपने क्रश के बारे में खुलासा किया है करीन ने Dance India Dance 7 के मंच पर ये बात कबूली कि उनका आशकी फिल्म वाले राहूल रोय पर क्रश था करीन का पूर निस बात का कुलासा भी किया कि राहूल रोय के लिए उन्होंने आशकी आठ बार देखी थी बता दे राहूल रोय ने अपने डेब्यू फिल्म आशकी से ही लाखों का दिल जीत लिया था उस समय राहूल जादा तर लड़कियों के क्रश हुआ करते थे लिकिन करीला का राहूल नाम पर क्रश कोई नया नहीं है करीना कपूर राहूल के साथ भी डेट पर जाना चाहती थी और बात ही करना चाहती थी इसका खुलासा खुद उन्होंने साल 2002 में एक इंटर्व्यू के दोरान किया था साल 2000 में अब शेक बच्चन के साथ फिल्म रैफ्यूजी से बॉलिवूड में डेब्यू करने के बाद करीना सिमी ग्रेवाल के मशूर चैट शो बे पहुची थी इस चैट शो में करीना ने अपने बारे में बहुत सी बाते पहली बार रखी थी इस इंटर्यू में सिमी ग्रेवाल ने करीना से यह भी पूचा था कि वह किसे डेट करना चाहती है इस पर करीना ने राहूल गांदी का नाम लिया था इस इंटर्यू में करीना ने कहा था कि उन्हें लगता है कि राहूल काफे दिल्चस्प इंसान होंगे करीना ने आगे कहा था कि वैं हमेशे इस बारे में सोचते कि दोनों के बीच किस तरह की बाते होगी चुकि वैं खुद फिल्मिक खांदान से और राहूल एक बड़े राजनीतिक परिवार से तो शायद हमारे बीच दिल्चस्प बात चीत हो हलाकि बाद में करीना अपने इस बयान से पलट गई थी साल 2009 में करीना की ये कहते हुए कन्नी काट ली थी कि वो बहुत पुरानी बात है मैं ना ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि हम दोनों के सरने मशूर है मैं किसी दिन उनकी मेजबानी करना चाहूँगी उन्हें प्रधान मंत्री के तोर पर देखना चाहूँगी लेकिन लिष्टी तोर पर मैं उन्हें डेट नहीं करना चाहती